किसानों की रभी की फसल के लिए बोहुनी का समय चल रहा है मंडी प्रांगड जहां पर किसानों को खाद मिलता है वहां पर किसान खाद के लिए रात दो बजे तक लाइन में लगे है किसानों को समय पर खाद नहीं मिल रहा है और यह कहकर उन्हें भगा दिया जाता है कि स्टॉक नहीं है इस मुद्दे पर पूरे प्रदेश के किसान परिशान है बंडविधान सभगे पूर्व कॉंग्रेस विधायक तरवर सिंग मंडी प्रांगण पहुँचे और किसानों की समस्याएं सुनकर उन्होंने इस मामले में आंदोलन की बात कही तरवर्ट सिंग किसानों की समस्याओं को सुनने के बाद मंडी प्रांगण में ही धरने पर बैठ गए जहाँ पर बंड़ा तैसीलार पहुंचे और किसानों की समस्याओं सुनी गए किसानों ने बताया कि उन्हें रात दो बजे तक लाइन में बैठना पड़ रहा है दिन में भी कडी धूप में खड़े रहे कर खाद लेना पड़ रहा है तैसी लार ने कहा कि किसानों को जो समस्याएं हो रही है उसका जल्द निदान होगा उधर विधायक ने खाद की काला बाजारी के आरोप लगाए है जानकारी लगने पर यहां बंडा SDP शिखा सोनी थानपरभारी उकमा सिंग मंडी प्रांगल पहुँचे और किसानों को समझाईश दी इस मौके पर किसान अपनी मांग पर अड़े रहे और धरने पर रहे रहे रात के दो बजे से हमारे पूरे बंडा छेत्र का किसान डवल लाक का जो खाद बत्रण होता है वहां पर बैठा है और अभी कम से कम धाई इस तीर सो किसान ऐसे हैं जिनको एक भी बोरी खाद नहीं मिला और जो दिन में ले के गए हैं खाद वह एक बोरी या दो बोरी है ठीक है और उसके बाद है अभी हमारी बात है हमारी डीयमो है मैडम उसे भी बात हुई है हमारे जो यहां पर दवल्ला के प्रिभारी है उसे भी बात हुई है और हमने एक टीम बना के भेजा था उस टीम के साथ प्रिभारी है वो भी गए थे गोदाम में 600 बुरी खाद रखा है अब सिर्फ गुम्राय करने का काम किया जा रहा है यह भार करती है यह भार्ची जनता पार्टी की सरकार किसान मिरोधी पार्टी है आप देखिए अभी रात के साथ बजने को है उसे किसान माता बहनों बहने भी यहां पर बैठी है जिनको खाद चाहिए और खाद नहीं मिला मेरा तो बरतमार में जो हमारे मत्यप्रदेश की भाजप की सरकार को पूरे प्रदेश की जनता ने बोर्ट दी थी हमारे बंडा विधानसवाचेतर के विधायक 2023 में जो बने उनको जिन जिम्मेदारियों को लेकर हमारे विधानसवाचेतर की जनता ने बोर्ट दी थी और उन्हें जिताया था हमारे लोकसवाचेतर के सांसद 2024 में जिनन के कुप पूरे लोक्सवाशेट्र की जंताने जिन जुम्मेदारियों कह ले लेकर बोर्ट दी थी उन जिम्मीदारियों का ना ही मदाय vidéo कि ना ही वहाँ प्रदेश की मुख्मंत्री नर्वहां नहीं कर पा रहे हैं मेरा तो बस यही कहना है पहले तो हमारे बंड़ा छित के विधायक जब जन्चक की समस्याओं को हल नहीं कर सकते वो अपना इस्थीपाद दें उसके बाद सांसत दमोई वो भी अपना इस्थीपाद दें और उसके बाद हमारे प्रदेश के मुखिया भार्जी जंदा बहान कर पा रहा है बस मेरा यही कहना है आप धरनी पर ऐसे कब तक बठे रहेंगे देखिए अभी हमारी बात हुई है और किसान हमारे साथ जितने भी किसान बैठे हैं सभी किसान इस आस को लेकर बैठे हैं कि अगर उन्हें एक भी बोरी डिएपी खाद की मिल गई तो वो दस दिन जाएंगे और उन सभी किसानों की केती वही नहीं जाएगी उखट जाएगी तो हमारा तो बस यही आपकी चैनल के मात्यम से इस पीडियो क्लब के मात्यम से यही निमेदन है कि भारजिनता पार्टी की सरकार चेते यहां के बिधायक चेते हैं यहां के सांसत चेते आप लोग दुरूरि भब्यवार करने वाले हैं कियोंकि सरकार रही भोसी आई , भोसी गई , आने वाला समय, आपको यही छेत्र की जंता और यही छेत्र के किसान आपको बता देंगी जो उनके साथ आप लोग दुरूरिववार कर रहे हैं अब महिला है , ह banana